हेलो एवरीबन तो आज हम रीचर्ड एवराइट के बार में तुला जानेंगे उनकी काफी अच्छी स्टोरी है रियल लाइफ स्टोरी है कि कैसे यह के बटरफ्लाइक को कलेट करने की जो उनकी जो आदत थी बचपर में वो कैसे आगे चल कर उनको सेल थियोरी के को लेकर उन इनटे बराइट है और अभी वाक्समें स्ट्विट ऑफ मायक्रोबियोजी के डायक्टर है तो सबसे शुरू कर देए पर मैं बाल में आऊंगा तो उनका जन्म यहां पर यह पूरा अमेरिका का मैप है यहां पर यह पिंसिल्वानिया स्टेट है दर असल अमेरिका में 50 तो यह पिंसिल्वानिया में इनका जैन हुआ था और शुरू से इनको चीजे करने का बहुत ज्यादा सौक था और सबसे ज्यादा शौक तो यह था बटरफ्लाइज को प्रेट करने का यह देखर रहो बटरफ्लाइज यहां पर ठीक है सबसे पहले तो हुआ कि उनकी जो माह थी ठीक है उनके उसके लिए कभी मतलब टेलिस्कोप माक्रोस्कोप कैमरा मांटिंग मेंटरियल फी ट्रीप ले जाना ताकि उसके जो भी जो भी उसका जो अथी है इन चीजों को लेकर जो फैसीनेशन है कलेक्शन को लेकर उसमें उन्हेंने बहुत मदद की और यह देखो यह 25 टाइप की तिलियों के टाइप है ठीक है जिसको रिचर्ड एवराइट ने कलेट किया था उसमें पेंसिलवानिया में रीडिंग एक जगा है वह रीडिंग मतलब यह पढ़ने वाला रीडिंग नहीं यह जगा है ठीक है तो तुम पढ़ सकते हो इसको इसके बारे में आगे इस पर चलकर उने बहुत काम किया अब हम देखें कि आगे कैसे कैसे वे आगे बढ़े इसको लेकर तो तुम चाहो तो तुम पढ़ भी सकते हो इसको सबसे पहले क्या हुआ कि उनकी मार्ज वो थी उसके लिए उन्होंने क्या लाया एक बूख दिया है यहाँ पर इते शाल तो इस बुक बच्चों यहाँ बूक तो इस को बचो कि बूक है लेकिन में बताया कि कैसे बटरफ्लाइ कित्या क्यों किसम होते हैं तो एक किसम मुनार्क क्य созд करते हैं एक ती किसम स्पेशहा हुआ इसां यहाँ पर है Halo share के एक Mувати बोटे फ्लाई है वो सेंटर अमेरिका की और मेगरेट करती थी तुम्हें पता ना साइवेरिया की क्रेन साइवेरिया से भारत में आती है ठंडे के मौसम में क्योंकि ठंडे में जितना मतलब भारत था उसे कहीं ज्यादा साइवेरिया तो अपने आपको कहीं पक्षी से लेकर तो यह तितलिया भी मैगरेट करती थी तो इस चीज को लेकर इस पर सोचा थी उसकी मान ने टोरेंटो इन्वर्शिटी की एक प्रोफेसर से डाउटर यूग हाट वहां पर उन्होंने लेटर वेजा ठीक है और लेटर में उन्होंने क्या लिखा कि मतलब श्टीकर चिप कहा जा थी तितलियों के उपर ताकि जब मटलब तो उन्हें पहचान जा सके तु дальше यहाँ पर यहां पर यह जह माउस यहां पर है यहां पर करें टोरांटो है टॉर्णटो उन्वर्षिटी तो लेकिन इसमें काफी समय लगता था क्यों Cape a cases दिंद्यों कर यहां पर भेशता था रीचर ओ एक धी थितलिया मतलब वहा लगी हुए मिली तो उसने क्या किया कि इधर एक मिनट तो इन दे नेक्स स्टेप आफ दे एवराइट वास तू रेज अ फ्लॉक ऑफ बटरफ्लाई एंड ही उड़ कैच अ फीमल मोनार्क फीमल मोनार्क मतलब एंड टेक हर एक्स एंड रेज इन दे बेस्मेंट थू देर ला से इग भलता है ठीक है एक बात फीर ओंया जाता लोरी पाइफ छटाइया में पर फीर रॉक्मेंध गांट बटरफ्ली में पडलता है श महां थू एक मुट्र इन टैग बटर फ्लाम बें येंदली का ए वारिम हम अ पास्टो रिया और पान भान्गिकर आप से अल के निट बाते हैं कि जब वो 7th class में था तो उसने उसे पहली बार हिंट मिला कि real science क्या होता है जब पहली बार county science fair क्या से तुम्हारे school में जिए विसन होता होगा science का तो county science fair में मतलब वो नहीं जीता उसका कोई price नहीं मिला और उसने क्या बनाया था his entry was slides okay क्या था his entry his entry was slides of frog tissue ठीक है frog tissue का slide था which he showed under a microscope तो यह बहुत ही मतलब वो तो सब को जानता है ना frog tissue का slide microscope के अंदर बहुत ज्यादा कोई नया चीज थोड़ी है तो उससे रिलाइज हुआ कि जीते हैं जीन पार्टिसीमेर्स जीता है जीते हैं उन्होंने सही में कुछ नया करने की कोशिश की थी तो इस बात को इस बार को उसने क्या किया पकड़ लिया और उसने अगली बार आश्वारिश के चलते हैं तो उसने सोचा कि यह वाइरल लीजी जो कोई बीटल करता हुआ बीटल का जैसे कि वह कीड़ा है एक प्रकार का बीटल ठीक है तो इसको सर्च भी कर सकते हैं मैंने इसका फोटो यहां डामा भूल गया तो एवराइट ठोट डैट इस डीजिस यह यह को कर bütün आहीं होते हैं लेकीज और इसने कोसिच कि चलो किंटकुर्ट को क्या करें इन चाहिकर किसके प्रेजजों को बिटर्स के प्रेजेंट में ठीक है कि अगर बिटर्स के चलते हैं हो रहा है तो जरूर कैटर्पिलर मर जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ अगले साल उसने क्या किया कि एक प्रोजेक्ट पर काम किया उसी पर उसने क्या किया कि नेक्स्ट यह उसने जैसे ऐसा की bir जो वी ओर यक बटरफिलाई का यह थी है द्लश कौको आ वे यह यह कॉन सा थाइप्प आप यह Excellent आ इसकी किसPal पी करता था मुझा आत्यों की जो तो जैसे तुमने पढ़ा हो न एवोली इ Kirby कि घिराफ आग पहरal जिराफ के जो क्या बोलते हैं यार जो गर्दन है और साइद पहले उतने उचे नहीं थे तो में इस़ाएर ब्डर ही जिसकोपी करता था मुनार्च को पर किर नहीं लेगते थी तो शेयर ब्डर और ऑस राइन जो नी निचे ने बटऺफ्लाई जो वाइस रैं वाश राइप अधर निशकन बाड़ यह यen इस ने क्या क्या इसको कॉपी करना सुरू किया क्यों कि अगर ये वटर्फ्लाई इसे जैसा ऊपर वाले जिल दीखना pathsis अब बस रहिए और विल में सम्हें कि ये ऊपनाच ध्रफलाई है जबक議ataan तो कहीं इसी चीज का आप संवश्थ कर ना वाले को ग्ला वाले को कोषिश कोषिशibenर आ एंट था येुटि ग ही शैंच में जा रहा था और इस जीज को दिखहने की कोषिशिश की थी अब राइस ब्रोजेग् Mia ठेक्त हो यहां पर स्वर्स येशी division एंड थर्ड ओफर रॉल इन दा कांटी साइंस फियर तो इदेखरों कितना नया नया चीज है कुछ नहीं बात कि अल बटरफ्लाइज की है पहली बार उसने क्या क्या इसको अपने अपने यहां पर कांटी विश्ट के बारे में अथी किया कि कहीं बीटर से चलते नहीं है इस बात हड़ा आया इन ओवररास कांटी साइंस फियर अब आगे जो मैं बताने लाओ वह बहुत इनपॉर्टेंड है हुआ कि जो मोनार्क कैटरपिलर है क्या है क्या है क्या है क्या है और इस कैटरपिलर पे ये देख रहें गोल्ड स्पोर्ट है इसको केसे करूं एक तो इस तरह के कई गोल्ड स्पोर्ट से ठीक है हुआ क्या कि जब वो सेकेंड अब तो इस सेवेनेट की बात हो गई जब वो सेकेंड यर हाई स्कूल में था तो रिचर्ड एवराइट बीगें दर रिसर्च देट लेट विस्कवरी ऑफ अननोन इस्ट हरमन ठीक है हुआ क्या क्या गौशिन का था वाइट फ्ट्र उसके सामने यह था वाट के उसके सामएं आफ कि वाट फ्र्पम अफ दह कंगरं दृबरने तरह मतलब है क्या सजावीए बटरफ्लाइच के लिए या सच मिसका कोई मतलब है और तो बहुत लोगों ने माना कि यह केवल सजावट के लिए ठीक है लेकिन उसे डॉक्टर यू कहाट है जो कि मैंने बता ना टॉरंट इंवर्शिटी में प्रोफेसर थे उनको भी लगा थे मतलब लगा कि उनको बिलीब नहीं था होता था कि यह केवल सजावट के लिए जरूर इनसे यहां पर मेरा कर्स है यह जो गोल्ड इसपोर्ट है यानि कि यह एलो रंग के जो कलर्स है यह एक हॉर्मोन से क्रीट कर रहे है जो कि बटरफ्लाई के फूल डेवलप्मेंट के लिए बहुत ज्यादा नेसेसरी था ठीक है इन्होंने उस डिवाइस के दौरा दिखाया है कि यह कर सचावट के लिए नहीं है बलकि इनसे कुछ क्यमिकल से क्रीट हो रहे है इनसे कुछ हॉर्मोन से क्रीट हो रहे है जो कि बटरफ्लाई के फूल डेवलप्मेंट के नेसेसरी था मोनार्क प्यूपा के जो एक 12 गोल्ड स्पोर्ट थे और यह जो यह प्रोजेक्ट था जो इसने कर देखाया इसमें और यह प्रोजेक्ट फस्ट प्लेस इन कैंटी प्लेसिंए प्रोयजिव में पहले प्रोजेक्ट और इंटरनेशन साइंसंसर इन्जिनियरिंग क्ली प्लाग है और देयर ही ओं he grew cells of a monarch wing in a wing culture and showed that the cells would divide and develop into normal butterfly wing scales only if they were fed the hormones from the gold sport उसने यह भी दिखाया कि जो monarch butterfly है wing in a culture and showed that the cells तभी divide करेगा normal butterfly में जब उनको वो hormone मिलेगा जो gold sports यहां पर दे कोई gold sports लिखावाई देख रहा है और gold sports produce कर रही है और that project on the first place for geology at the international fair, ठीक है? अगरी उसे फर्मोनार्क विंग है उसने क्या कि monarch wing यह देख रहो monarch wing यह देख रहो monarch wing यह देख रहो monarch wing इस monarch wing से एक cell को ले लिया और cell कल्चर तुम बाद में पढ़ोगे जो कि एक cell से दूसरे cell में reproduce हो रहा है ठीक है तो उसमें उसने एक में क्या गिया होगा दो test tube लिया होगा साथ एक में उन cell को रखा होगा जिसमें gold sports उत्पन हो रहे हो रहे हॉर्मोन को नहीं डाल होगा और दूसरे test tube में मालनों यह test tube number one है और test tube number two है और दूसरे में उन hormones को रखा होगा था पर चला कि इसमें growth हुआ और इसमें growth नहीं हुआ उस जो wing का जो sale था तो इस तरह से उसने प्रूफ किया और यह जो project था that project on the first place for geology at the international fair और उसके बाद he spent summer after graduation doing further work at the army laboratory and the laboratory of the U.S. Department of Agri Culture और उसके बाद फिर उसने Harvard University admission लिए Harvard University से भी उसने अच्छे मांस लाएं बहुत ज्यादा अच्छे मांस लाएं फिर उनको graduate researcher के रूप में उसे काफी उसने काम करने का बार बार मोका मिला और फिर उसके बाद Everett got the idea और हुआ क्या कि यह जो किधर गया Everett got the idea of his new theory about sale life it came while he was looking at x-ray photo और sale theory तुम जाने भी न स्राइड इन स्वान ने दिया था कि sale basic unit structure of function unit of life है फिर sale एक दूसरे sale reproduce होते हैं और कोई भी organism एक से ज्यादा sale से constitute होते हैं मतलाब जो multi-cellular है और तो लेकिन यहाँ पर Everett got the idea for his new theory about sale life it came while he was looking at x-ray photo of chemical structure of hormone उस hormone जो गोल्ड इसपोर्ट से निकाल रहती इस गोल्ड इसपोर्ट से ठीक है of a hormone hormone when he saw photos a rat didn't shot Eureka और even I have got it but he believed that along with his findings about insect hormones the photos gave him the answer to one of the biology's puzzle how the cell can read the blueprint of DNA Silk Acid DNA के blueprint को पढ़ पाते DNA क्या होता dexoribonucleic acid जो कि मतलब parents है बच्चे में जो character जाता है जैसे कि parents की आखे अखे अगर नेली हैं तो बच्चे की आखे भी बहुत ज्यादा प्रॉबिबल है कि नेली होंगे parents का blood group जैसा है बच्चे का blood group उसी से प्रभावित होता है parents का height है तो उसी नुसार बच्चे का भी height model होता है तो यह character कहां से बच्चे में आता तो DNA carry करता है ठीक है लेकिन बात यह है कि जो कोशिकाएं हैं जो cell है ओ DNA को कैसे rate कर पाती है DNA में information है gene है 23 pair of chromosome होते हैं DNA में लेकिन cell कैसे पढ़ पाती है उन चीजों को और उसके अनुसार body को या body के organs को जैसे की eyes को इन चीजों को कैसे मौल्ड कर पाती है तो इस बारे में theory यह कैसे इस चीज को पता करने में कहां से मदद मेरे थी रिचेड राडी को हर्मों को study किया और उनके photos को 3D structures को देखा और उसे लगा कि इस सवाल का जवाब यहां मिल सकता है so DNA यहां तो लिखा है कि DNA is the substance in the nucleus of a cell that controls heredity it determines the form and the function of the cell thus DNA is the blueprint of life तो यह जो question था कि और अगर यह theory correct हुआ तो पता चल जाए कि कैसे cell read करता है DNA को तो बहुत सारी वीमारिया ठीक होती है जैसे कि alzheimer यह सब genetic disease है cancer तो क्योंकि अगर उस cell को अगर मैं रोक लूँ कि तुम यह DNA का जो information है यह मत पढ़ो क्योंकि इससे यह disease के carrier है मालो को genetic कैसारी genetic वीमारिया है तो किसी अगर हमें पता चल जाए कि कैसे read करती है तो हम उन्हें रोक भी सकते हैं कई चीजों को और मतलब enhance करने के लिए रोकने के लिए तो अगर इफ देवरी प्रूफ करेक्ट इट विल बीग इस्टेप तोवर्स अंडरस्टेंग प्रोसेस अफ लाइफ अगर मतलब देवरी जाए प्रूफ तो इस फटीजों के लिए प्रूफ यूप करेंग प्रूफ प्रूफ अवरी तो इस थीजों के लिए तो इसे चोटा सब्वक जो उसके माने दिया था ठीक है ऐसे जब वो दूसरा तिसरा क्लास में था तभी उसकी पिता की मिर्दू हो गई तो उनकी मां के लिए उनका बेटा यानी क्रीचर अब राइट है उसकी उनकी पुरी दुनिया थी और वो सब चीज अब राइट को कुछ न कुछ सिखाने के लिए हमेशा रहते रहती यहां पर एक लाइन भी लिखा हुआ होगा कि दर गया कि दर गया कि दर गया कि दर गया मांटिंग माटेरियल से और अब यह वाक्समें इस्ट्यूट अफ मांटिविलग जी कर डिरेक्टर है और प्रोफेसर भी है रहूंटर्स इनके बारे में पढ़ते हैं तो कैसे एक छ पर अब यहां तक पहुंच चुका है सिल्ट थीूरी के बारे में तक पहुंच चुका है और यह बात का पतला में कोशिश कर रहा है कि कैसे डिये ने सिल्ट कर पाती है डियने की इनफॉर्मेशन को देख रहे हो तो उसके अंदर क्योर्योसिटी था हर बार कुछ नायक करन उनके पास है और अभी भी वह जीनना ही है और फिर होई है कि यह राइट रिजन के लिए करना काफी इंट्रेस्टिंग था भाई यह कोई फिलिम नहीं है रियल लाइफ में आसा हुआ है और अभी जो बात चल यह कि DNA कैसे रीड कर पाता है तो होता है कि DNA पहले RNA में इसको ट्रांस्क्रीप्शन भी करते हैं यह जो DNA है यह DNA रेप्लिकेशन जो है यह RNA सिंथेसिस होता है और आरेने से तब जाके यह protein सिंथेसिस होता है और इसी protein से amino acid बनते है ठीक है जो कि हमारे ट्रेड को यह हमारे body organs को shape देते हैं ओ क्या हमें quality होगी हमारा height क्या होगा हमारी आउखों का मतलब हाला किया तो खाफी high level हो जाएगा बट मतलब मैं बताना चाहता है कि कैसे मतलब एक छोटी से चीज कैसे मतलब कहां से कहां पहुचा सकती है ओके और यह जो painting था इसमें तो यह है एक रास्ते से गुजर रहा है और इधर आसपास जंगल है और यह उसके तीतिलियों की दुनिया जिस पर हमें इसा काम करते हैं ठीक है तो बस यही था तो यही एक सवाल है कि क्या तुम अगर मालो 15-20 सार बाद जब तुम parents बनोगे और तुम्हारे kids होंगे तो अ अगर वह करेंगे तो क्या तुम उन्हें प्रोसाहित करोगे या फिर तुम अपने चीज उन पर थोपो हुए ठीक है और बस वही है कि ते को कितना मतलब क्या ही मज़ा आ जाता यार इस रिश्टोरी को पढ़ गया क्लास 10 में इंगलिस लिट्रेचर में यह यह चैप्टर था the making of scientist इस चैप्टर का अधी था heading था टाइटल था उसी में रिचर्ड रिचर्ड के बारे में लिखावा हुआ था तो पढ़ना उसको अगर पढ़ना हुआ क्लास 10 के CVC books में चलता है CVC में भी है CVC वे क्लास अधी में है बोड में क्लास 10 NCRT तुम्हारा इंगलिस तो यही था मैं मताहा चाहता था इसको मुझे बोट अच्छा लगता है यह वला क्या ही मतलब हर बार में इसको पढ़ता हूँ so thank you so much guys for watching this have a great day ahead